अरमान, मॉर्निंग। सबसे पहले तो ये बताइए कि नंबर्स कल कौन कौन से आए हैं, कैसे आए हैं?
जी गुड मॉर्निंग। कई सारे नतीजे आते हुए दिखे हैं, जिसमें सबसे पहले अगर आप बात करें टाटा स्टील के नतीजे हैं, जहां पर अगर आप देखें अनुमान के मुताबिक आपको नतीजे आते हुए दिखे हैं और इंडियन ऑपरेशन अगर आप देखें तो वहां पर आपको कंपेरेटिवली जो है अच्छा खासा जो है मोमेंटम दिख रहा है। आय लगभग छः परसेंट के आसपास गिर कर आई है। मार्जिन्स में आपको हालांकि बड़ा कट दिखेगा, 23.6 परसेंट से गिरकर 8.7 परसेंट पर, हालांकि अनुमान देखें अनुमान 8.3 परसेंट का था, तो मार्जिन्स का अनुमान ही था गिरने का। डीसीएम श्रीराम, यहाँ पर अगर आप देखें नतीजे आपको कमजोरी दिख रहे हैं। आय में लगभग 1.2 परसेंट के आसपास की गिरावट है, मार्जिन्स में बड़ा कट है, 14.7 परसेंट से गिरकर 5.6 परसेंट पर मार्जिन्स आते हुए दिखे हैं और इसी के चलते आप मुनाफे में भी लगभग 80 परसेंट के आसपास का जो है कटौती आते हुए दिखेंगे। आरती सर्फेक्टेंट्स, यहाँ पर आपको मिक्स सेट ऑफ नतीजे दिख रहे हैं, क्योंकि आय आपको कम आती हुई दिखी है, लगभग 6 परसेंट के आसपास, 5.7 परसेंट के आसपास गिरी, पर मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट है, 7.2 परसेंट से बढ़कर 10.1 परसेंट के आसपास जो है मार्जिन्स इंप्रूव होते हुए दिखे हैं। चेन्नई पेट्रो की बात करें तो यहाँ पर भी अगर आप नतीजे देखें कमजोरी दिख रहे हैं, आय लगभग 18 परसेंट गिर कर आई है, मार्जिन्स में गिरावट है, 9 परसेंट से गिरकर 6.4 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे और मुनाफे में भी देखेंगे 45 परसेंट का आपको कट दिखेगा। स्पंदना स्फूर्ति, यहाँ पर अगर आप देखें नतीजा आपको बढ़िया दिख रहा है, एनआई लगभग 102 परसेंट बढ़ी है। वहीं आप एनएनपीए की बात करें वो भी कम होकर आए हैं, 0.64 परसेंट से कम होकर 0.49 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं। और निम्स में यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट है, 13.9 परसेंट से इंप्रूव होकर लगभग 14.2 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं। जेके पेपर, यहाँ पर नतीजे देखें तो आपको नतीजे यहाँ पर अच्छे दिख रहे हैं, क्योंकि आय लगभग 11 परसेंट के आसपास बढ़ी है। आप कामकाजी मुनाफा देखें वहाँ पर भी 13 परसेंट के आसपास की बढ़त है, मार्जिन्स में थोड़ा इंप्रूवमेंट है, 29.5 परसेंट से बढ़कर 30.1 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। शॉपर स्टॉप, यहाँ पर अगर आप नतीजे देखें तो आय लगभग 4.8 परसेंट, पाँच परसेंट के आसपास बढ़ती हुई दिखी है। मार्जिन्स में भी थोड़ा इंप्रूवमेंट है, 17.1 परसेंट से बढ़कर 17.3 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। आईआईएफएल सिक्योरिटीज़ की बात करें अंत में तो यहाँ पर नतीजे आपको बढ़िया दिख रहे हैं, आय लगभग 40 परसेंट बढ़कर आई है, कामकाजी मुनाफा भी 48 परसेंट के आसपास बढ़कर आता हुआ दिखा है, मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट है, 32 परसेंट से बढ़कर मार्जिन जो आए वो 33.7 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं और मुनाफे में भी लगभग आपको 71 परसेंट के आसपास की ग्रोथ दिखेगी।
ओके, चलिए, तो ये तो डिटेल रही उन कंपनियों की जिनके नंबर्स कल बाजार बंद होने के बाद आए हैं, लेकिन आज भी तो काफ़ी सारे नंबर्स आने वाले हैं Nifty में, एफएनओ में, तो ज़रा उनकी डिटेल दीजिए एंड ऑफ कोर्स ट्रिगर्स और StocksInNews का एक्शन।
बिल्कुल जी, Nifty में Asian Paints के नतीजे हैं, बजाज ऑटो, L&T, यहाँ पर एसबीआई लाइफ और Tata Motors जैसी कंपनियां उनके नतीजे आते हुए दिखेंगे। एफएनओ में डेल्टा कॉर्प, जुबिलेंट फूड वर्क्स और डिक्सन टेक्नोलॉजी जैसी कंपनियां जिनके नतीजे आएंगे। L&T यहाँ पर नतीजों के साथ साथ जो बायबैक है और स्पेशल डिविडेंड वहाँ पर भी विचार किया जाएगा और अमृतांजन हेल्थ केयर जहाँ पे बायबैक जो है वो बंद होता हुआ दिखेगा। खबरों पे आ जाएं, खबरों पे सबसे पहले फेडरल बैंक पर ध्यान रखें, क्योंकि 24 जुलाई को उनका जो क्यूआईपी वो बंद हो गया है, मतलब कल की अगर आप बात करें जो वहाँ पर क्यूआईपी बंद होता हुआ दिखा है और बोर्ड ने लगभग 131.9 पर इशू प्राइस पर लगभग 23 करोड़ शेयर जो है अलॉटमेंट को मंजूरी दी है। एमसीएक्स यहाँ पर Zee Business की खबर पर मोहर लगती हुई दिखी है। क्रूड के नए कॉन्ट्रैक्ट पर सेबी का बड़ा बयान आया है। जनवरी में पुरानी टेक्नोलॉजी नहीं, इसलिए नए कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो नहीं होंगे। और अगर आपको बताएं तो पिछले हफ्ते ही एमसीएक्स पर लॉन्च होना था जो क्रूड जनवरी 2024 का कॉन्ट्रैक्ट था, पर लॉन्च नहीं होने पर Zee Business ने सवाल उठाए थे। मारुति सुजुकी, यहाँ पर अगर आप बात करें तो 5 जुलाई 2021 से 15 फरवरी 2023 के बीच बनी जो है लगभग लगभग अगर आप देखें 87,600 गाड़ियाँ हैं, जिसमें आप एस्प्रेसो और EECO जो है उनकी वो गाड़ियाँ रिकॉल की गई है। उसका रीज़न ये है कि स्टीयरिंग टाई रोड जो है उसमें खराबी की वजह से गाड़ियाँ रिकॉल की गई है। पिरामल फार्मा, यहाँ पर 27 जुलाई को बोर्ड बैठक में राइट इश्यू के टर्म्स पर जो है विचार किया जाएगा। एस्ट्राजेनेका फार्मा, यहाँ पर अगर आप देखें एक टैबलेट के लिए इनको डीसीजीआई से फार्मा फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन के इंपोर्ट को जो है मंजूरी मिलती हुई दिखी है। एसजेवीएन, यहाँ पर अगर आप देखें अरुणाचल सरकार ने कुल लगभग 5100 मेगावाट के पाँच प्रोजेक्ट जो हैं वो अलॉट किए हैं। और अंत में टोरेंट पावर पर अगर आप ध्यान रखें तो कंपनी ने public EV charging station launch किया है। अहमदाबाद में चार ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाएँगे और कंपनी ने लगभग 12 प्रति यूनिट जो है चार्ज कर रही है, जो शहर में सबसे कम है।